Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. I am Garima. I hope you are doing well. So इस वीडियो में मैं स्टार्ट कर रही हूँ RAKSHA BANDHAN MAKEUP SERIES और इस सीरीज़ में मैं थ्री मेकअप लुक क्रिएट करूँगी जिसमें हैवी लुक होगा, सेकंड जो होगा वो नॉर्मल होगा एंड थर्ड जो होगा नो मेकअप मेकअप लुक होगा। एंड uh, इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। एंड ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर कर लीजिए। एंड uh, अपने कमेंट्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि इस वीडियो ये जो मैंने मेकअप लुक क्रिएट किया है वो आपको कैसा लगा। तो देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं अप्लाई कर रही हूँ प्लम ब्रांड से green tea oil free moisturiser और इसको पूरे फेस पे डॉट डॉट करके पूरे फेस पे अप्लाई कर लेंगे। Then apply कर रही हूँ सनस्क्रीन और ये है Neutrogena ultra C dry touch sunblock जो कि इसका एसपीएफ है वो 50 प्लस है। इसको भी पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। इसके बाद मैं स्प्रे करूँगी अपने पूरे फेस को जो है MAC prep plus prime fix plus और इसको पूरे अच्छे से ड्राई होने तक वेट करेंगे।
ओके, इसके बाद में मैं अप्लाई कर रही हूँ फेसेस कनाडा का परफेक्टिंग प्राइमर पोर मिनिमाइज और ये थोड़ा सा अमाउंट लेके अपने टी जोन एरिया में अप्लाई करेंगे। तो जिससे मेरे जो भी पोर हैं, जो बड़े बड़े हैं पोर, तो वो थोड़े मिनिमाइज़ हो जाए। तो ये मैं प्राइमर पूरा अप्लाई कर ली। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी लिप बाम जो कि है शुगर ब्रांड से, और ये मैं अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लूँगी अपने लिप को। इसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ फाउंडेशन जो कि एन सी फोर्टी टू है, MAC N C forty two studio fix, और ये ब्यूटी ब्लेंडर से थोड़ा डॉट डॉट करके इसके पूरे फेस पे अप्लाई करूँगी। Then इस ब्यूटी ब्लेंडर को मैंने थोड़ा सा वाटर में करके और अच्छे से निचोड़ लिया था, बिल्कुल पानी नहीं था, और उसके बाद मैं इसको मैं यूज़ कर रही हूँ। उससे क्या होता है कि जो भी मेकअप होता है वो ही वो बहुत अच्छा अच्छा सा हो जाता है। और इसके बाद पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी, पूरा जो भी है वो नेक एरिया में भी अप्लाई कर लूँगी अच्छे से। Then इसके बाद अप्लाई करूँगी कंसीलर जो कि है ये मैक एन सी फोर्टी टू। और जहाँ जहाँ मुझे आ, मेरे जो डार्क सर्कल है या जहाँ पे मुझे रिक्वायर्ड है पिगमेंटेशन है, तो वहाँ पे मैं सारा कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। पहले तो इसको मैंने रिंग फिंगर से इसको अपने उस डॉट डॉट करके लाइट लाइट करके ब्लेंड किया। Then इसको ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करेंगे जिससे कि जो भी अनइवन है वो इवन हो जाए और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे पूरे फेस पे जो भी फाउंडेशन है या फिर कंसीलर। इसके बाद मैं इसको सेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ
मेकअप रेवोल्यूशन का लूज पाउडर जो कि बनाना शेड में है और ये पूरे फेस पे इसको थोड़ा थोड़ा करके इसको सेट कर लेंगे। देन मैं अप्लाई कर रही हूँ नेक्स्ट प्रोफेशनल मेकअप कंसीलर और ये मेरे कॉम्प्लेक्शन से वन शेड लाइट है तो इसको मैं अपने अंडर आई में अच्छे से अप्लाई करूँगी। और जहाँ जहाँ हाईलाइट करना है मुझे वहाँ वहाँ मैं ये कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। देन इसको ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। जहाँ जहाँ मैंने ये लाइट कंसीलर लगाया हुआ है तो अच्छे से इसको ब्लेंड करते जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे भी मुझे हाईलाइट करना है तो यहाँ पे भी मैं कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। देन मैं इसको जो है सेट करेंगे बनाना लग्जरी बनाना पाउडर से और इसको अच्छे से बेक कर लेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट लगा लेंगे जिससे ये अच्छे से बेक हो जाए और इसको थोड़ी देर इसको छोड़ देंगे लगा के, तब तक कि इसको मैं आइस में मेकअप कर लेंगे। और इसको यहाँ पे भी जहाँ जहाँ हाईलाइट करना है वहाँ पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। देन जो मेरा लाइट शेड कंसीलर था उसको मैं थोड़ा आईलिड पे अप्लाई करूँगी क्योंकि अब मुझे आई मेकअप करना है तो इसको थोड़ा सा लेंगे और इस पे भी अप्लाई करके और जो बनाना पाउडर है उससे इसको थोड़ा सा सेट कर लेंगे। देन इसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ जो नायका कंटूरिंग पैलेट और थोड़ा सा कंटूर करूँगी थोड़ा से नोज़ पे, जहाँ जहाँ मुझे नीड है वहाँ वहाँ पे थोड़ा लाइट लाइट कंटूरिंग करूँगी। देन अब आई मेकअप करते हैं और आई मेकअप जो स्टार्ट कर रही हूँ वो है हुडा ब्यूटी का गो रोज़ गोल्ड पैलेट जो कि मेरा फेवरेट पैलेट है। और इसमें जो मैंने शेड लिया है वो है सैंडलवुड। और देन इसको थोड़ा सा पफ ब्रश से, जो रियल टेक्निक ब्रश है, उसको थोड़ा लाइट कर करके और इसमें अप्लाई करेंगे। देन मैं अप्लाई कर रही हूँ हीना शेड जो कि सेम पैलेट से है। और इसके बाद में मैं अप्लाई कर रही हूँ मेबलिन का आईलाइनर जेल और इसको जो है अच्छे से पूरे आईलिड पे अच्छे से लगा लेंगे। देन इसके बाद में जो मैं अप्लाई करूँगी वो है Desert dusk palette Huda Beauty का और इसमें जो शेड है वो है डार्क ब्राउन ओ यू डी करके है, वो है। और इसको जो जो मैंने ब्लैक आईलाइनर जेल लगाया था वो और जो ये डार्क ब्राउन शेड है उसको अच्छे से आपस में मिक्स कर लेंगे, मतलब ब्लेंड कर लेंगे। और देन उसके बाद में जो भी एक्सेस मेरा था जो मैंने बेक करने के लिए छोड़ दिया था, वो एक्सेस जो था उसको मैंने क्लीन कर लिया है। देन मैं एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से जो शेड ले रही हूँ वो रेट्रो ग्रेड है एंड इसको जो थोड़ा सा लेंगे और अपने इस पर थोड़ा थोड़ा टैप करके लगा लेंगे। इसके बाद में जो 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 मैंने शेड लिए थे आई मेकअप करने के लिए वो सारे लेके आईलिड पे अप्लाई कर लेंगे। और जो लास्ट में मैं अप्लाई कर रही हूँ ब्लैक रोज़ गोल्ड का जो ब्लैक शेड है वो। और देन इसके बाद में मैं अपनी आईब्रो फिल करूँगी और ये मैं फिल कर रही हूँ पूरी आईब्रो। देन इसके बाद में मैं ब्लश लगा रही हूँ और ये है शुगर ब्रांड से, शेड है ज़ीरो फोर सलमन सुपरस्टार और इसको अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद में मैंने आई लगा लिया, फॉल्स आई लैसेस। देन मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का कोरोसल मस्कारा और ये मैंने मस्कारा अप्लाई कर लिया। उसके बाद में मैं यूज़ कर रही हूँ वो है स्विस ब्यूटी का फिक्सर, मेकअप फिक्सर, और इससे पूरा जो मेरा मेकअप है वो अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये थोड़ा सा वेट करें ड्राई होने तक। उसके बाद में ये जो लिपस्टिक है वो मैं अप्लाई कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड की और मेबलिन दोनों मिक्स करके मैंने अप्लाई की है, जो कि शेड है वेट एंड वाइल्ड का गिव मी मोका। और ये था मेरा जी फाइनल लुक। सो, अगर मेरा ये MAKEUP TUTORIAL आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो वीडियो तो प्लीज़ मेरे मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में के लिए, तब तक बाय।